हे स्टूडेंट्स, अब तक हम ये तो जान चुके हैं कि एक मैग्नेट की अपनी एक फील्ड होती है। इस फील्ड में अगर हम किसी आयरन के पीस को रख दें तो ये मैग्नेट उस पीस को अपनी तरफ अच्छे से अट्रैक्ट कर पाती है और हम इस Magnetic Field को कुछ लाइंस की हेल्प से शो करते हैं और इन लाइंस को बोला जाता है magnetic field lines. And interesting बात तो ये है कि हम इन Magnetic Field लाइंस की डायरेक्शन को भी जान सकते हैं और इसे हमने जाना एक अमेजिंग डिवाइस की हेल्प से जो कि होती है कंपास। अब दोस्तों हुआ ये कि एक दिन फिजिक्स के फेमस साइंटिस्ट ऑर्स्टेड अपनी लैब में अपने सर्किट के साथ कुछ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे। जब उन्होंने अपने सर्किट में स्विच को ऑन किया तो उन्होंने एक बड़ी अजीब सी चीज नोटिस की कि इस सर्किट के पास रखी हुई कंपास में जो निडल है उसने कुछ डिफ्लेक्शन शो की। फिर उन्होंने सोचा क्या पता इस कंपास के आसपास कोई मैग्नेट होगी जिसकी मैग्नेटिक फील्ड्स की वजह से ये डिफ्लेक्ट हुई होगी। तो उन्होंने इस बात को इग्नोर किया। बट जैसे ही उन्होंने अपने सर्किट का स्विच ऑफ किया तो इस कंपास की नीडल फिर से डिफ्लेक्ट हुई और वो अपनी पोजीशन पर वापस चली गई। तो वो हैरान हुए, ऐसा क्यों हो रहा है? तो उन्होंने फिर से अपने सर्किट का जब स्विच ऑन किया तो दोबारा से इस कंपास की नीडल में डिफ्लेक्शन शो हुई। तो उनके माइंड में ये आया कि ये जो सर्किट है ये कंपास पर कुछ ना कुछ इफेक्ट तो डाल रहा है। और दोस्तों और एनालिसिस करने के बाद ये पता चला कि जब भी किसी एक वायर में या फिर कहीं किसी एक कंडक्टर में करंट को फ्लो करवाया जाता है तो वो कंडक्टर एक मैग्नेट की तरह बिहेव करने लग जाता है। अब ये मैग्नेट की तरह बिहेव करेगा तो इसकी भी कुछ ना कुछ फील्ड होगी ना दोस्तों। तो बस इसी फील्ड को इस कंपास ने सेंस किया और दैट्स वाई इस कंपास की नीडल ने डिफ्लेक्शन शो की। अब दोस्तों हमारे लिए ये भी जानना तो जरूरी है ना कि ये जो Magnetic Field यहाँ पर बनी है ये कैसी है, इसकी डायरेक्शन क्या होगी, ये कहाँ से निकल रही है, ये भी तो हमें जानना होगा। तो बस दोस्तों इन सभी चीजों को अब हम आने वाले लेक्चर्स में डिटेल में स्टडी करने वाले हैं। So see you there.
I am sure students आपको ये लेक्चर बहुत ही पसंद आया होगा। तो अगर आप अपने हर कंसेप्ट को इतने ही मज़ेदार और इंटरेस्टिंग तरीके से क्लियर करना चाहते हैं तो डाउनलोड कीजिए हमारी PuStack app, जहां पर आपके लिए और भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल हैं, जैसे कि sample papers, back exercise solutions, written answers and much more. So what are you waiting for? Download the app now.